आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल, आइए इसे हल करते हैं। दिया है कि एक वस्तु को नौ सौ रुपये पर बेचने पर जो लाभ प्राप्त होता है वह उसी वस्तु को चार सौ पचास रुपये में बेचने पर जो हानि प्राप्त हो, जो हानि होती है उसका दुगना है। इस वस्तु को कितने रुपए में बेचा जाए कि लाभ पच्चीस प्रतिशत हो जाए। आइए दोस्तों इसे हल करते हैं। सबसे पहले हमने माना दोस्तों कि जो वस्तु की लागत है वो कुछ इस प्रकार से है कि इसमें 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 से अगर हम x घटाएं तो x घटाएं तो जो उस x हानि हो, x हानि पर बेचा जाए, इसकी लागत पर x हानि, x रुपए की हानि करके बेचा जाए तो उसे हम चार सौ पचास रुपये उसकी बिक्री होगी। और इसी तरीके से अगर इसका दुगना लाभ कमाया जाए, जो x हानि हो रही थी इतने पर बेचने पर दुगना लाभ कमाया जाए तो इसे हम इसे हम नौ सौ रुपये में बेचेंगे। अब देखते हैं सवाल जो कह रहा है कि वस्तु को नौ सौ रुपये पर बेचने पर जो लाभ प्राप्त होता है, यानी कि ये जो दो एक्स लाभ प्राप्त होता है वह उसी वस्तु को चार सौ पचास रुपये में बेचने पर जो हानि होती है उसका दुगना है, यानी कि जो हानि x हो रही है इसका दोगुना है दो एक्स, यानी कि ये हमने बिल्कुल सही रूप से दर्शाया इसको। इस वस्तु को कितने रुपए में बेचा जाए कि लाभ पच्चीस प्रतिशत हो जाए। सबसे पहले देखेंगे दोस्तों, यहाँ x यहाँ चार सौ पचास है और यहाँ नौ सौ है, तो चार सौ पचास में x जोड़ दिया जाए x रुपए तो ये लागत आ जाएगी। फिर उसमें दो दो एक्स जोड़ दिया जाए तो नौ सौ नौ सौ रुपये आ जाएगा, नौ सौ रुपये इसका बिक्री मूल्य आ जाएगा। तो यहाँ से यानी कि चार सौ पचास से नौ सौ में कितना अंतर है, चार सौ पचास का अंतर है, यानी कि नौ सौ से चार सौ पचास घटाएंगे तो अंतर कितना है, चार सौ पचास का। लेकिन दोस्तों यहाँ से यहाँ तक का अंतर कितना है, x से यहाँ पहुँचेंगे जोड़ करके फिर दो एक्स जोड़ेंगे, यानी कि तीन एक्स का अंतर है। तो x का मान कितना आएगा दोस्तों, x का मान हो जाएगा चार सौ पचास को तीन से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पचास रुपये। यानी कि दोस्तों इसकी जो लागत होगी इस चार सौ पचास में अगर हम x जोड़ दें, यानी कि x जोड़ दें, यानी कि x का मान एक सौ पचास जोड़ दें तो लागत हो जाएगी छः सौ। अब हमें लागत ज्ञात हो गई कि छः सौ है। अब कहा गया है कि कितने रुपए में बेचा जाए कि पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो जाए, तो छः सौ रुपये अगर लागत है तो उसका पच्चीस प्रतिशत कमाना है तो छः सौ तो वह वस्तु की कीमत हो गई और छः सौ को पच्चीस प्रतिशत कमाना है तो छः सौ गुणे पच्चीस प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब बटे सौ हो जाएगा। इतने रुपए में वस्तु को बेचा जाना चाहिए कि उसे पच्चीस प्रतिशत लाभ हो जाएगा। तो इसे हल करेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा छः सौ धन ये दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, पच्चीस छक्का एक सौ पचास, इसे जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा सात सौ पचास रुपये, यानी कि वस्तु कितने पर बेचा जाना चाहिए जो कि दिया है विकल्प डी में। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।